नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे एमएलसी चुनाव के बारे में। बिहार में वर्तमान में पंचायत चुनाव जारी है। पंचायत चुनाव समाप्त होने के बाद बिहार में विधान परिषद की स्थानीय निकाय की 24 सीटें खाली हैं, जो कि पंचायत चुनाव के बाद भरी जानी है। बता दें कि वर्तमान में 24 खाली सीटों को भरने के लिए स्थानीय निकायों से MLC के चुनाव की तैयारी शुरू हो गई है। निर्वाचन आयोग सभी जिलों के नवनिर्वाचित पंचायत प्रतिनिधियों के विवरण का इंतजार कर रहा है। 15 दिसंबर के बाद चुनाव आयोग को एमएलसी चुनाव के लिए सिफारिश भेजी जाएगी। बता दें कि फरवरी में बिहार विधान परिषद की खाली सीटों के लिए चुनाव कराया जा सकता है। मीडिया में चल रही खबरों की माने तो सीनियर निर्वाचन अधिकारी के अनुसार नए चुने गए पंचायतों के जनप्रतिनिधियों का ब्यौरा जिलाधिकारी द्वारा आयोग को भेजा जाएगा। अधिकारी ने यह भी कहा है कि 12 दिसंबर को अंतिम चरण का मतदान समाप्त होने के साथ ही डिटेल हमारे पास आ जाएगा। इसके बाद ही चुनाव आयोग को एमएलसी चुनाव के लिए औपचारिक पत्र भेजा जाएगा। बता दें कि प्रदेश में बिहार विधान परिषद के इस समय इक्यावन सदस्य हैं, जबकि कुल सदस्यों की संख्या 75 है। बिहार विधान परिषद की 24 सीटें खाली है, जिसे पंचायत चुनाव के बाद भरा जाना है। बता दें कि बिहार विधानसभा कोटे की आने वाली सात सीटें भी खाली है, जिसे कि जुलाई 2022 में भरा जाएगा। यह भी बता दें कि सात सीट गुलाम रसूल बलियावी, अर्जुन सहनी, सीपी सिन्हा, कमरे आलम, रणविजय सिंह, तनवीर अख्तर की पत्नी रोजिया नाजीज और मुकेश सहनी हैं, जिनकी सीटें जो है बिहार विधान परिषद की जो है में जो है वह शिफ्ट हो गई है। बता दें कि इनमें से चार सीटें एनडीए के खाते की है और तीन सीट जो है वह महागठबंधन के पास में है। ऐसे में एनडीए की कितनी सीटें बीजेपी के खाते में जाएगी, कितनी जदयू के खाते में जाएगी या फिर उनके और जो घटक दल हैं उसमें जाएगी, ये अब जो है एनडीए बैठकर तय करेगा। इसके बाद अगर हम महागठबंधन की बात कर लें तो इसमें राजद, सीपीआई और कांग्रेस, इन तीनों के बीच में जो है इन सीटों का बंटवारा होना है। तो ऐसे में आने वाले समय में यह साफ हो पाएगा कि एमएलसी की कितनी सीटें राजनीतिक पार्टियों के खाते में जाएगी, जो कि बिहार विधानसभा की सीटें हैं जो कि एमएलसी में कन्वर्ट हुई है। अब अगर हम 24 एमएलसी की सीटों की बात करें तो वो जो है पंचायत चुनाव जैसे ही समाप्त होगा 22 दिसंबर को, उसके बाद यह साफ हो जाएगा कि कब जो है इसमें चुनाव होना है और 24 एमएलसी कब नियुक्त किए जाएंगे। बिहार और बिहार से जुड़ी और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।